नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे पांच ऐसे फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स के बारे में जिन्होंने बीते पांच साल में निवेशकों का पैसा तीन गुना से ज्यादा तक कर दिया है। यानी अगर किसी ने इन फ्लेक्सी कैप फंड्स में पांच साल पहले एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे तो वो आज तीन लाख तैंतालीस हजार तक हो गए हैं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड स्कीमें कैटेगरी के हिसाब से होती हैं। इन्हीं में से एक कैटेगरी है फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स की। फ्लेक्सी कैप फंड में फंड मैनेजर के पास निवेशकों को बेहतर रिटर्न दिलाने के लिए किसी भी कैटेगरी की कंपनी के शेयर चुनने की फ्लेक्सिबिलिटी होती है। यानी फंड मैनेजर अपनी इच्छानुसार लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप तीनों तरह की कैटेगरी के शेयरों में निवेश कर सकता है। इसी कारण flexi cap mutual fund share market के उतार चढ़ाव में रिस्क को कम कर अच्छा रिटर्न देने की क्षमता रखते हैं। दोस्तों, अगर हम रिस्क की बात करें तो flexi cap mutual funds large cap mutual funds की तुलना में ज्यादा रिस्की होते हैं, लेकिन स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स और मिड कैप म्यूचुअल फंड्स की तुलना में कम रिस्की होते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि हर इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो में कम से कम एक फ्लेक्सी कैप फंड तो होना ही चाहिए। फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करके आप महंगाई दर को मात देने के साथ साथ फिक्स्ड डिपॉजिट से कहीं ज्यादा रिटर्न पा सकते हैं। यदि फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स में SIP के जरिए इन्वेस्ट किया जाए तो लॉन्ग टर्म में आपको शानदार रिटर्न मिल सकता है। म्यूचुअल फंड SIP उन निवेशकों के लिए इन्वेस्ट करने का एक आसान तरीका है जो मोटी रकम एक साथ इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं। ऐसे में छोटी छोटी रकम हर महीने SIP के जरिए इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में पांच ऐसे फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स के बारे में बताएंगे जिन्होंने पिछले पांच सालों में सबसे अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। इसी के साथ हम ये भी बताएंगे कि इन म्यूचुअल फंड्स ने लंपसम इन्वेस्टमेंट और SIP के थ्रू इन्वेस्ट करने वालों का पैसा पिछले पांच साल में कितना कर दिया है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिस ना हो जाए। दोस्तों, इसके साथ साथ आज इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि मैं इनमें से कितने म्यूचुअल फंड्स में खुद इन्वेस्ट करता हूं। हमारी पहली स्कीम है Quant flexi cap fund direct plan. दोस्तों, क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड ने निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में पांच साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज तीन लाख तैंतालीस हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में पांच साल पहले तीन हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज चार लाख चौदह हजार रुपए हो गए होते। क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न बीस दशमलव तीन एक प्रतिशत का है। इसका पांच साल का रिटर्न सत्ताईस दशमलव नौ तीन प्रतिशत का है और पिछले तीन साल में इस स्कीम ने बत्तीस दशमलव आठ चार प्रतिशत रिटर्न दिया है। और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है इकतीस दशमलव पाँच आठ प्रतिशत का।
इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए एक हजार रुपये और लंपसम पाँच हजार रुपये कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमारी दूसरी स्कीम है Parag Parikh flexi cap fund direct plan. दोस्तों, Parag Parikh flexi cap fund ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में पाँच साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख तिरानवे हजार रुपये हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में पाँच साल पहले तीन हजार रुपये की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज तीन लाख अड़तीस हजार रुपये हो गए होते। Parag Parikh flexi cap fund के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न बीस दशमलव दो दो प्रतिशत का है, इसका पाँच साल का रिटर्न तेईस दशमलव नौ सात प्रतिशत का है और पिछले तीन साल में इस स्कीम ने तेईस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत रिटर्न दिया है। और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है सैंतीस दशमलव आठ छह प्रतिशत का। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए एक हजार रुपये और लंपसम भी एक हजार रुपये कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमारी तीसरी स्कीम है JM flexi cap fund direct plan. दोस्तों, JM flexi cap fund ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में पाँच साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख बहत्तर हजार रुपये हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में पाँच साल पहले तीन हजार रुपये की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज तीन लाख तिरपन हजार रुपये हो गए होते। JM flexi cap fund के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न अठारह दशमलव एक सात प्रतिशत का है, इसका पाँच साल का रिटर्न बाईस दशमलव एक सात प्रतिशत का है और पिछले तीन साल में इस स्कीम ने सत्ताईस दशमलव तीन दो प्रतिशत रिटर्न दिया है। और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है इकतालीस दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत का। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए सौ रुपये और लंपसम एक हजार रुपये कर सकते हैं, यानी आप इस स्कीम में सौ रुपये के छोटे से अमाउंट से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमारी चौथी स्कीम है H D F C retirement savings fund equity plan direct plan. दोस्तों, H D F C retirement savings fund equity plan ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में पाँच साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख बहत्तर हजार रुपये हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में पाँच साल पहले तीन हजार रुपये की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज तीन लाख चौवन हजार रुपये हो गए होते। H D F C retirement savings fund equity plan के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न इक्कीस दशमलव छह चार प्रतिशत का है, इसका पाँच साल का रिटर्न बाईस दशमलव एक चार प्रतिशत का है और पिछले तीन साल में इस स्कीम ने अट्ठाईस दशमलव छह आठ प्रतिशत रिटर्न दिया है। और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है चौंतीस दशमलव एक पाँच प्रतिशत का।
इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए सौ रुपये और लंपसम भी सौ रुपये कर सकते हैं, यानी आप इस स्कीम में सौ रुपये के छोटे से अमाउंट से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमारी पांचवी स्कीम है PGIM India flexi cap fund direct plan. दोस्तों, PGIM India flexi cap fund ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में पांच साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख तिरसठ हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में पांच साल पहले तीन हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वो आज तीन लाख बारह हजार रुपए हो गए होते। PGIM India flexi cap fund के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न पंद्रह दशमलव एक आठ प्रतिशत का है। इसका पांच साल का रिटर्न इक्कीस दशमलव तीन छह प्रतिशत का है और पिछले तीन साल में इस स्कीम ने उन्नीस दशमलव दो पाँच प्रतिशत रिटर्न दिया है। और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है इक्कीस दशमलव छह छह प्रतिशत का। इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के जरिए एक हजार रुपये और लंपसम पाँच हजार रुपये कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस प्रकार इन फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स ने निवेशकों को बीते सालों में काफी अच्छे रिटर्न दिए हैं। दोस्तों, इस वीडियो में बताए गए म्यूचुअल फंड्स में से Parag Parikh flexi cap fund और PGIM India flexi cap fund में मैं खुद भी इन्वेस्ट करता हूं। दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये इन फंड्स में इन्वेस्टमेंट की कोई सलाह नहीं है। म्यूचुअल फंड में निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है, इसलिए निवेश से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से परामर्श कर ले। आपको पांच best flexi cap mutual funds की यह जानकारी कैसी लगी, इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा आप कौन से म्यूचुअल फंड्स के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते हैं। पहला फंड कंपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो Upstox का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।